पूरी दुनिया में जाति, वर्ण, धर्म के आधार पर भेदभाव की घिनौनी घटनाएं देखने को मिलती हैं। अमेरिका और यूरोप जैसे विकसित क्षेत्र भी ऐसे अमानवीय कृत्यों की गवाही बनते ही रहते हैं। इस समस्या के खिलाफ हाल ही में अमेरिकी शहर सिएटल में एक बड़ा कदम उठाया गया है। सिएटल पहला अमेरिकी शहर बन गया है जहां जाति आधारित भेदभाव को बैन कर दिया गया है। सिएटल सिटी काउंसिल ने मंगलवार को शहर के भेदभाव विरोधी कानून में जाति को भी शामिल कर लिया है। चलिए समझते हैं कि इस शहर में जाति आधारित भेदभाव को बैन करने जैसा कदम क्यों उठाना पड़ा है। Let's decode this prominent question. Seattle की सिटी काउंसिल, जिसे कि हम नगर परिषद कहते हैं, इसमें एक हिंदू प्रतिनिधि हैं क्षमा सावंत। इन्होंने एक प्रस्ताव पेश किया था जिसे लेकर भारतीय मूल के लोगों के बीच ही बहस छिड़ी हुई है। ये प्रस्ताव था जाति आधारित भेदभाव पर रोक लगाने को लेकर लाए गए एक अध्यादेश का। प्रस्ताव पेश करने वाली प्रतिनिधि क्षमा सावंत हैं। काउंसिल में मंगलवार को प्रस्ताव पर वोटिंग हुई, जिसके बाद सिएटल अमेरिका का पहला ऐसा शहर बन चुका है जहां पर जातिगत भेदभाव गैर कानूनी हो गया है।
The struggle against racial and gender oppression in Seattle and all across America needs to be linked with the fight against all oppression and against economic exploitation of the majority of working people under capitalism. As a socialist, I am fighting for a world that is free of all oppression, whether it is based on race, gender, caste, or religion, and a world free of all economic exploitation. Caste discrimination does not only take place in other countries, it is faced by South Asian American and other immigrant working people in their workplaces, including in the tech sector, in Seattle, and in cities around the country.
तो जैसा कि हम पहले बता चुके हैं, अमेरिका की नगर परिषद में पेश हुआ ये अपनी तरह का पहला प्रस्ताव है। समर्थक यानी कि जो इस प्रस्ताव का समर्थन कर रहे हैं, इसे सामाजिक न्याय और समानता लाने की दिशा में अहम कदम करार दे रहे हैं। ये प्रस्ताव छः एक के मत से पारित हुआ है। लाए गए अध्यादेश के समर्थकों ने कहा है कि जाति आधारित भेदभाव राष्ट्रीय और धार्मिक सीमाओं का अतिक्रमण करते हैं और ऐसे कानून के बिना उन लोगों को सुरक्षा नहीं दी जा सकेगी जो जातिगत भेदभाव का सामना करते हैं। हालांकि जैसा हम आपको पहले बता चुके हैं कि इसे लेकर दक्षिण एशियाई समुदाय ही बटा हुआ नजर आ रहा है। ऐसा क्यों है, आइए इसे भी समझने की कोशिश करते हैं। सियाटल में दक्षिण एशियाई समुदाय के लोगों की संख्या वैसे तो कम है, लेकिन फिर भी इस समुदाय को प्रभावशाली समुदाय के रूप में देखा जाता है। अमेरिका में भारतीय मूल के लोगों की आबादी अप्रवासियों में दूसरे नंबर पर है। अमेरिकन कम्युनिटी सर्वे के 2018 के आंकड़ों के अनुसार अमेरिका में भारतीय मूल के 42 लाख लोग रहते हैं।
इन लोगों में से जितने इस बैन का समर्थन कर रहे हैं, लगभग उतनी ही संख्या में लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। विरोध करने वालों का तर्क ये है कि लाया गया अध्यादेश, इसमें हिंदू शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया है, लेकिन जातिगत सर्वे की बात है। जाति को विशेष रूप से संरक्षित कैटेगरी में शामिल करने से दक्षिण एशिया मूल के सभी लोग अनुचित तरीके से अलग थलग हो जाएंगे। इनमें दलित, बहुजन समाज भी शामिल है। ऐसे में इस कानून के चलते सिएटल के एम्प्लॉयर्स यानी कि जो नौकरी देते हैं, दक्षिण एशिया के लोगों को काम पर रखेंगे, इसकी संभावनाएं कम हो जाएंगी, इस बात की आशंका जताई गई है। ये दलित और बहुजन समेत दक्षिण एशिया मूल के सभी लोगों के लिए रोजगार और अवसरों में कमी लाएगा। बेशक कानून का ये इरादा नहीं है। विरोध करने वाले लोगों का ये भी आरोप है कि इस प्रस्ताव का मकसद दक्षिण एशिया के लोगों, खास करके भारतीय अमेरिकियों को निशाना बनाना है। भारतीय मूल के कई अमेरिकियों की ये राय है कि जाति को नीति का हिस्सा बना देने से अमेरिका में हिंदू फोबिया की घटनाएं भी बढ़ सकती हैं। पिछले तीन साल के दौरान पूरे अमेरिका में दस हिंदू मंदिरों और पांच प्रतिमाओं को नुकसान पहुंचाया जा चुका है और इसमें महात्मा गांधी और मराठा राजा छत्रपति शिवाजी की प्रतिमाएं भी शामिल हैं। इन घटनाओं को कुछ लोगों ने हिंदू समुदाय को डराने की कोशिश के तौर पर देखा था। सिएटल सिटी काउंसिल का अध्यादेश उसी तरह का है जैसा कि साल 2021 में Santa Clara human rights commission में इक्वलिटी लैब ने लाने की कोशिश की थी। अमेरिका में रहने वाले भारतीय मूल के लोगों की आपत्तियों को सुनने के बाद यह प्रस्ताव खारिज हो गया था। सिएटल में पेश ताज़ा प्रस्ताव में इक्वालिटी लैब्स के जाति आधारित सर्वे का इस्तेमाल किया गया है और प्रस्ताव लाने वाली क्षमा सावंत खुद ऊंची जाति से आती हैं। उन्होंने ये दलील दी है कि हमें ये समझने की जरूरत है कि भले ही अमेरिका में दलितों के खिलाफ भेदभाव उस तरह से नहीं दिखता जैसा कि हम दक्षिण एशिया में हर जगह देखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी भेदभाव एक सच्चाई है। सिएटल में जाति आधारित भेदभाव पर बैन के पक्ष और विपक्ष सार्वजनिक तौर पर इसके लिए अभियान चलाए जा रहे हैं। करीब सौ संगठनों और कारोबारियों के समूह ने सिएटल सिटी काउंसिल को पत्र भेजा है और उनसे प्रस्ताव के खिलाफ नहीं वोट देने की गुजारिश की थी। Coalition of Hindus of North America की प्रमुख निकुंज त्रिवेदी ने कहा है कि प्रस्तावित अध्यादेश अगर अमल में आ गया तो मान लिया जाएगा कि ये पूरा समुदाय, खास करके अमेरिका में रहने वाले हिंदू जाति आधारित भेदभाव के दोषी हैं, बशर्ते वो खुद को निर्दोष साबित ना कर दे। ये अमेरिका की संस्कृति नहीं है और गलत भी है।